पाकिस्तान के प्रधान मंत्री इमरान खान एक बार फिरसे चर्चाओं में दरसल पाकिस्तान सरकार में बलातकारियों को सक्त सजा देने का फैसला किया है और एक ऐसे कानून को मंजूरी मिल गई है पाकिस्तान में जिसमें बलातकारियों को नपुनसक बनाने की खौफनाक सजा है इमरान खान का हिम्मत वाला एलान बलातकारियों को कड़ी सजा देगा पाकिस्तान बलातकारी पापियों का बुरा होगा अंजाम रेपिष्टों को नपुनसक बनाने का है प्रावधान कभी कभी पाकिस्तान सरकार कुछ ऐसा फैसला करती है जिसको लेकर दुनिया भर में चर्चाएं होने लगती है पाकिस्तान में इमरान सरकार ने एक ऐसा ही फैसला किया है जिसके बाद से पाकिस्तान में बलातकार की घटनाओं में यकिनन कमी देखने को मिलेगी और बलातकार के बारे में सोचने वाले काम जाएंगे बलातकार के बढ़ते मामलों के बीच इमरान खान सरकार ने एक हैरान करने वाला फैसला लिया है दरसल पाकिस्तान सरकार ने एक ऐसे कानून को मंजूरी दी है इसमें बलादकार के दोशियों को नपुनसक बनाने और यौन उत्पीडन के मामलों में तुरंत सुनवाई का प्रावधान है। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं नपुनसक बनाने का प्रावधान। इमरान खान के हवाले से कहा गया है कि नए कानून के बाद बलादकार पीड़िताएं बिना डर के शिकायतें दर्जगर बापाएंगी और सरकार उनकी पहचान छिपा कर रखेगी। इस कानून के तहट रेपिष्टों को इंजेक्शन देकर नपुनसक बना दिया जाएगा। मेटिकल साइंस में इस प्रक्रिया को केमिकल कॉस्ट्रेशन कहा जाता है। पाकिस्तान अब उन देशों के लिष्ट में शामिल हो जाएगा जहां पर बलातकारियों को इसी तरह की खौफनाग सजा दे जाती है। किस-किस देश में बलातकारियों को लेकर क्या-क्या खौफनाग सजा है यह आपको बताएंगे। पहले आपको यह बताते हैं कि नपुनसक बनाने के लिए कैमिकल कॉस्ट्रेशन होता क्या है। चलिए अब आपको उन देशों के बारे में बताते हैं जहां पर रेपिष्टों को ऐसी सजा दी जाती है। जिससे जानने के बाद कोई बलातकार के बारे में सोच भी नहीं सकता। बलातकारियों को किस तरह की सजा मिलती है। सौधी अरब में ट्राइबेट पार्ट काट दिया जाता है। इंडोनेशिया में नपुनसक बनाने के बाद महिला के हर्मून डाल दिये जाते हैं इराक में सरयाम बलातकारियों को पत्थरों से मार मार कर मौत की सजा दे जाती है तो चीन में फांसी की सजा मिलती है, पोलेंड में नपुनसक बनाने की सजा मिलती है बलातकार पर खौफनाक सजा देने वाले इन देशों के साथ अब पाकिस्तान का नाम भी चुड़ चुका है आप देखने वाली बात ही होगी कि पाकिस्तान में इस नए कानून के बाद क्या बलातकार की घटनाएं कम होंगी पाकिस्तान पर खौफन.